हेलो गाइस, आज की इस लेक्चर में हम लोग 20 क्वेश्चंस Per day की तरह general engineering का कवर करेंगे जो कि jssc je में पूछा गया है। तो लास्ट दो शिफ्ट जो था, जो ट्वेंटी थर्ड अक्टूबर का था एंड थर्टी फर्स्ट अक्टूबर का, उसका मैंने 120 एंड 120 क्वेश्चंस कवर कर दिया है, जिसमें कि 80 क्वेश्चंस आपको भी पता है कि general engineering से रहता है और 40 क्वेश्चंस जी के G S reasoning current affairs general science से रहता है। तो 40 क्वेश्चन जो रहता है जी के जी एस रीजनिंग, वो जेएसएससी की जितनी भी अपकमिंग एग्जामिनेशंस है, जितनी भी एग्जामिनेशंस होने वाली थी, उन सब में बेनिफिशियल एंड इम्पोर्टेंट हो सकता है। अगर आपका branch civil, electrical, mechanical, mining है और ऑटोमोबाइल है और आप jssc je या जेएसएससी की किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशंस की प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल के माध्यम से कर सकते हैं, क्योंकि मैंने प्रीवियस ईयर जितने भी जी के जी एस रीजनिंग और करंट अफेयर्स का क्वेश्चन है वो 40 क्वेश्चंस एक शिफ्ट में पूछा गया था। जितना क्वेश्चंस है वो मैं कवर करवा रहा हूँ। और टेक्निकल के लिए जो general engineering है वो अभी फ़िलहाल मैं कवर करवा रहा हूँ Per day 20 questions एक लेक्चर में। और इसके बाद जैसे ही civil, electrical, mechanical का general engineering कवर हो जाएगा तो फिर हम लोग क्या करेंगे, हर एक ब्रांच का ब्रांच पेपर कवर करेंगे टेक्निकल पोर्शन। और आपको बता दें कि अगर आप motor vehicle inspector, mining inspector या फिर जूनियर इंजीनियर का प्रिपरेशन करना चाहते हैं, चाहे आपका ब्रांच सिविल हो, इलेक्ट्रिकल हो, मैकेनिकल हो, इसके बाद माइनिंग हो या फिर ऑटोमोबाइल हो, तो आप के लिए ये general engineering का जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है इंपॉर्टेंट एंड बेनिफिशियल हो सकता है। तो चलिए अब हम लोग स्टार्ट करते हैं नया शिफ्ट का, एक से लेकर के 20 क्वेश्चंस तक, जैसे हम लोग Per day 20 questions करते हैं। और जितने भी क्वेश्चंस मैंने कवर कराया है वो आप, आपको लिंक आइकॉन पे दिया जाएगा या फिर आप प्लेलिस्ट में जा कर के आसानी से देख सकते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चंस है जो कि आपका general engineering से है। तो फर्स्ट क्वेश्चंस हम लोग कवर करते हैं एक एक करके, 20 क्वेश्चंस Per day जैसे हम लोग कवर करते हैं तो आज भी वैसे ही करेंगे। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, the effective length of a steel compression member depends upon, तो ऑप्शन है rotational boundary condition at its ends, translation boundary conditions at its ends, rotational and translation boundary conditions at it ends. तो इसका करेक्ट आंसर जो होगा वो ऑप्शन सी हो जाएगा। करेक्ट आंसर जो है वो ऑप्शन सी हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the effect of increase in the amount of compactive effort. What is the effect of increase in the amount of compactive effort. तो इसका जो ऑप्शन है does not have an effect on optimum moisture content, decrease in optimum moisture content. तो इसका करेक्ट आंसर जो है वो ऑप्शन बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the gross pressure at the base of the foundation at which the soil fails in shear is known as, तो इसको हम लोग बोलते हैं अल्टीमेट बियरिंग कैपेसिटी। तो ऑप्शन डी जो है वो करेक्ट हो जाएगा। जनरल इंजीनियरिंग में आपका सिविल, इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल सभी ब्रांच को कंबाइन करके पूछा जाता है और जो syllabus है वही पूछा जाता है। तो आप ये सब क्वेश्चंस कर लेंगे तो आपका जो नेक्स्ट एग्जामिनेशंस होगा, अपकमिंग एग्जामिनेशन है jssc je की या फिर अगर जनरल पोर्शन की बात करें तो जितनी भी जेएसएससी की एग्जामिनेशन है उसमें बेनिफिशियल एंड इम्पोर्टेंट होगा। तो आप सीजीएल हो या फिर इंटरमीडिएट लेवल हो, मैट्रिक लेवल हो, किसी का भी प्रिपरेशन कर रहे हैं तो लास्ट में जो मैं हर एक शिफ्ट का फोर्टी क्वेश्चन करवाता हूँ वो आपके लिए इंपॉर्टेंट एंड बेनिफिशियल हो सकता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, the number hundred in the nomenclature of I S J C hundred indicates in M M the total depth of the section. तो इसका करेक्ट आंसर जो है वो ऑप्शन सी हो जाएगा। क्या बोल रहा है, आई एस जे, तो आई सेक्शन इस टाइप का होता है। तो इसमें पूछ रहा है कि हंड्रेड जो यहाँ पर पूछ रहा है the number hundred in the nomenclature, nomenclature, तो इसमें जो है तो ये क्या बतलाता है, डेप्थ बतलाता है। तो डेप्थ हंड्रेड जो है वो क्या करता है, total depth of the section, यहाँ से यहाँ तक का जो डेप्थ है वो बतलाता है। तो इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, a submerged body will be in stable equilibrium when. Question पूछ रहा है कि अगर कोई भी बॉडी है वो सबमर्ज्ड है तो वो स्टेबल इक्विलिब्रियम में कब होगा। इस टाइप का क्वेश्चंस पूछा जाता है हर एक एग्जाम में। अच्छा, ये E S C previous year में भी पूछा गया है, हालांकि आपका Jssc je में दे दिया था ये क्वेश्चन थर्ड नवंबर को जो एग्जाम था उसमें। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो ऑप्शन डी हो जाएगा। Weight of the body is equal to the buoyant force and location of buoyant force is above the centre of gravity. तो इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, the partial safety factor used for steel in reinforced concrete is, तो ये आपको याद होना चाहिए। तो इसका करेक्ट आंसर जो है वो ऑप्शन डी हो जाएगा, 1.15। पार्शियल सेफ्टी फैक्टर जो होता है स्टील के लिए रिइंफोर्स्ड कंक्रीट में जो यूज किया जाता है तो वो कितना होता है, 1.15। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in case of simply supported beam subjected to external loading system the shear force will be maximum at the supports of the beam. तो इसका करेक्ट आंसर जो है वो ऑप्शन डी हो जाएगा। जहाँ पर सपोर्ट रहता है तो वहाँ पर क्या होता है, shear force maximum होता है। तो इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in a static fluid the intensity of pressure will be equal in all direction, this was stated by. तो इसको बिना देखे आपको लगा देना है पास्कल्स लॉ कि अगर कोई भी फ्लूइड रेस्ट कंडीशन में है तो उसका जो इंटेंसिटी होता है प्रेशर का वो किसी भी डायरेक्शन में इक्वल होता है। तो ये जो लॉ दिया था किसने दिया था, पास्कल ने। तो इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। क्वेश्चन बहुत इजी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, when water is pumped out from a tube well in an aquifer, the piezometric surface formed surrounding the tube well is known as cone of depression. तो इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। ज़्यादा हम लोग इसमें डिस्कस इसलिए नहीं कर रहे हैं और डिस्क्राइब नहीं कर रहे हैं क्योंकि वीडियो लेंदी हो जाता है और आपको बस मेनली क्या है कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को कवर करना है, तो इसीलिए मैं नहीं कर रहा हूँ। और जहाँ पर न्यूमेरिकल्स रहता है मैं वहाँ पर थोड़ा हिंट्स दे देता हूँ आप लोगों को, तो न्यूमेरिकल्स रहेगा तो मैं ज़रूर हिंट्स दूंगा आप लोगों को और देता भी हूँ। तो अगर एक एक थ्योरी में जब तक आप अपने, अ, टेक्स्ट बुक को स्टडी नहीं करेंगे तब तक ये सारे क्वेश्चंस जो थ्योरेटिकल है बिल्कुल भी नहीं बनेगा। तो आपको कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए तभी आपका ये क्वेश्चंस सॉल्व हो पाएगा। तो इसीलिए मैं कोशिश करता हूँ कि आपको बस बतला दूँ और हिंट्स दे दूँ। तो क्वेश्चंस 9 नंबर जो है इसका what when water is pumped out from a tube well in an aquifer the piezometric surface formed surrounding the tube well is known as cone of depression. तो इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चंस, नेक्स्ट क्वेश्चन है the temporary hardness of water is due to presence of. तो वाटर में जो हार्डनेस होता है वो दो टाइप का होता है, एक परमानेंट हार्डनेस होता है और दूसरा टेम्प्रोरी हार्डनेस होता है। तो टेम्प्रोरी हार्डनेस यहाँ पर पूछा गया था, यो पूछा गया है। तो यहाँ पर जो बाइकार्बोनेट्स ऑफ कैल्शियम होगा इसके कारण टेम्प्रोरी हार्डनेस होता है वाटर में। तो इसका करेक्ट आंसर जो है वो ऑप्शन डी हो जाएगा आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है for a rectangular beam subjected to external loading the shear stress will be maximum at. Question पूछ रहा है कि एक रेक्टेंगुलर बीम है जिस पे एक्सटर्नल लोड लग रहा है तो शियर स्ट्रेस कहाँ पर मैक्सिमम होगा। तो शियर स्ट्रेस जो होगा वो न्यूट्रल एक्सिस पे मैक्सिमम होगा। तो इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। Next question, the effective throat thickness of a fillet weld shall not be less than, ये आपको पता होना चाहिए कि तीन एम एम जो होता है उससे कम नहीं होना चाहिए। तो ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the function of a vehicle in an oil borne paint. तो व्हीकल मतलब ये आप लोग गाड़ी मत समझ लीजिएगा, ये बिल्डिंग मटेरियल का क्वेश्चन है। व्हीकल एक इंग्रेडिएंट होता है जो पेंट में होता है। तो इसका जो फंक्शन क्या है, it hold the ingredients of the paint in liquid suspension. तो ये इंग्रेडिएंट को होल्ड करता है किसमें, लिक्विड सस्पेंशन में। तो इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। लिनसीड ऑयल आपका हुआ, पेंट्स हुआ, इसके बाद बहुत कुछ रहता है, तो उसमें से बिल्डिंग मटेरियल्स का ये क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन है the unit used for measurement of roofing with asbestos और galvanised iron sheet roofing is one metre square. तो मीटर स्क्वायर में इसको बहुत कोई क्या करता है नंबर में, तो नंबर में नहीं, मीटर स्क्वायर में अगर आपको नंबर में लगाना रहता तो आपको कैसे पता चलेगा अगर दस मीटर स्क्वायर का एरिया है और रूफ में करना है वहाँ पर, तो आपको नहीं पता चलेगा। तो ये मीटर स्क्वायर के अकॉर्डिंग रहता है, फिर उसको कट करके जैसे लगाना रहता है हम लोग अपना यूज कर लेते हैं। लेकिन अगर नंबर के हिसाब से दस पीस ले आए तो ऐसे नहीं पता चलेगा। तो स्क्वायर फीट के अकॉर्डिंग हम लोग इसमें यूज करते हैं। बहुत कोई नंबर में लगाया था लेकिन उसका आंसर गलत था। तो इसका करेक्ट आंसर जो होगा वो ऑप्शन ए हो जाएगा। और आपको अगर कोई भी कंफ्यूजन लगता है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर आप जब पूरा वीडियो लेक्चर देखेंगे और जो भी कंफ्यूजन होगा कमेंट करेंगे तो मैं आपको बतलाऊंगा, तभी आपको समझ में आएगा। अदरवाइज सिर्फ वीडियो लेक्चर देखने से काम नहीं चलेगा आपका। और कोशिश कीजिएगा कि पूरा वीडियो लेक्चर देखें जितना प्रीवियस ईयर का मैं करवा रहा हूँ कवर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, if the actual neutral axis of a beam lies above the critical neutral axis then the beam is said to be under reinforced section. ये एकदम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और हर बार हर एक एग्जाम में पूछा जाता है, तो इसका करेक्ट आंसर जो है वो ऑप्शन ए हो जाएगा। तो एक बार मैं आपको बतला देता हूँ कि पूछा गया कि ये कोई भी बीम है, सपोज इस टाइप का बीम है, यहाँ से इसका क्या है, न्यूट्रल एक्सिस है। तो ये न्यूट्रल एक्सिस तो पूछ रहा है कि actual neutral axis of a beam lies above the critical neutral axis. तो अगर एक्चुअल न्यूट्रल एक्सिस ऊपर हो जाएगा और क्रिटिकल न्यूट्रल एक्सिस, मान के चलिए यहाँ से क्रिटिकल न्यूट्रल एक्सिस मीन्स उतना बड़ा, एक बार थोड़ा सा बड़ा फिगर बना देते हैं हम इस टाइप का। तो यहाँ से अगर हम लोग ऐसे इतना बड़ा करते हैं और ये न्यूट्रल एक्सिस है और क्रिटिकल न्यूट्रल एक्सिस इसके नीचे से पास कर रहा है, तो क्या बोल रहा है यहाँ पर, the actual neutral axis of a beam lie above the critical neutral axis. तो above the critical neutral axis, तो ये क्रिटिकल न्यूट्रल एक्सिस है और ये न्यूट्रल एक्सिस है। तो क्रिटिकल न्यूट्रल एक्सिस से अगर एबव रहेगा न्यूट्रल एक्सिस तो वो बीम जो होगा क्या होगा, अंडर रिइंफोर्स्ड बीम होगा। ऑब्वियसली अगर कोई भी चीज़ आपको पहले से है और एक लिमिटेशंस है कि उसके अंदर में रहना है तो वो ऑब्वियसली अंदर होगा। तो न्यूट्रल एक्सिस मेन होता है हमारा और इसके नीचे है क्रिटिकल न्यूट्रल एक्सिस, तो ये क्या होगा, अंडर इन्फोर्स्ड होगा। और यही अगर न्यूट्रल एक्सिस पहले से रहता हर एक चीज़ में और क्रिटिकल न्यूट्रल एक्सिस ऊपर हो जाएगा तो बोलेगा अरे ये ज़्यादा हो गया, तो ये नहीं बोलता है, ओवर बनता है। तो मीन्स ये क्या हो जाएगा, ओवर न्यूट्रल एक्सिस हो जाएगा। लेकिन यहाँ पर न्यूट्रल एक्सिस से नीचे है क्रिटिकल न्यूट्रल एक्सिस, तो ये क्या हो जाएगा, अंडर इन्फोर्स सेक्शन हो जाएगा। इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। थोड़ा ज़्यादा ही मुझे लग रहा है डिस्कस कर दिया मैंने, तो कोशिश कर रहा हूँ कि थोड़ा कम करें ताकि आप आसानी से वीडियो लेक्चर देख सकें और आपका टाइम भी कम वेस्ट हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the gauge length of a broad gauge railway track is, ये सबको पता होना चाहिए। मीटर गेज के लिए वन होता है और नैरो गेज के लिए जीरो पॉइंट सिक्स सेवन होता है और जीरो पॉइंट हाँ सेवन सिक्स होता है। और इसके बाद यहाँ पर जो पूछा गया है तो ये किसके लिए, ब्रॉड गेज के लिए पूछा गया। तो ब्रॉड गेज के लिए ऑब्वियसली यहाँ पर एकदम बिना देखे आप one point six seven six बिना कुछ करे आपको लगा देना है अगर ब्रॉड गेज पूछ रहा है तो। तो इसका करेक्ट आंसर जो है वो ऑप्शन डी हो जाएगा। और चार क्वेश्चंस बचा हुआ है इस लेक्चर का, तो हम लोग वो भी कर ही लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, according to Indian soil classification a soil sample is said to be sand when more than half of the coarse fraction is smaller than 4.75 mm ISC। तो इसका करेक्ट आंसर जो है वो ऑप्शन सी हो जाएगा कि अगर फोर पॉइंट सेवन से सेवन फाइव से कम होगा और कोर्स एग्रीगेट से क्या बोल रहा है more than half of the coarse aggregate, तब क्या होगा वो सैंड कहलाएगा। तो इसका करेक्ट आंसर जो है वो ऑप्शन सी हो जाएगा। Next questions, next questions fluid mechanics से है और बहुत इजी क्वेश्चंस है और इम्पोर्टेंट भी है। इस टाइप का क्वेश्चंस हर एक बार पूछा जाता है और हर एक शिफ्ट में पूछा गया है। A fluid flow in which velocity, pressure, density, temperature etc which describe the behavior of the fluid in motion do not change with time. अगर टाइम के साथ चेंज नहीं हो रहा तो मीन्स स्टेडी फ्लो है, और अगर टाइम के साथ चेंज हो रहा है तो मीन्स वो क्या है, यूनिफॉर्म फ्लो है। तो इसका करेक्ट आंसर जो है वो ऑप्शन डी हो जाएगा। लास्ट सेकेंड बचा हुआ है हमारा और दो क्वेश्चंस। ये क्वेश्चन सॉइल मैकेनिक्स से है, तो नहीं ये क्वेश्चंस कंक्रीट टेक्नोलॉजी से है। Which of the following test will not be use to measure the workability of concrete? Segregation जो है ये वर्केबिलिटी टेस्ट का पार्ट नहीं है, तो इसका करेक्ट आंसर जो है वो ऑप्शन डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, इसका करेक्ट आंसर जो है वो ऑप्शन डी हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन ट्वेंटी नंबर है surveying से। When the whole circle bearing of a line is एक सौ सत्ताईस डिग्री तीस minute, then what is the bearing in quadrantal system. तो इसको क्या करना है, वन एट्टी से इसमें माइनस कर देना है।
इस टाइप का होता है होल सर्कल बियरिंग। तो 127 बोल रहा है, मीन्स इस क्वाड्रेंट में जाएगा यहाँ पर कहीं पर, तो 180 में इसको हम लोग यहाँ पूछ रहा है it's bearing in quadrant. Quadrantal bearing में जब हम लोग को इसको कन्वर्ट करना रहता है तो 180 में हम लोग इसको माइनस कर देंगे, तो इसका हो जाएगा 52 डिग्री 30 मिनट ईस्ट। इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। तो उम्मीद है आप धीरे-धीरे सारे वीडियो लेक्चर देख रहे होंगे और कवर कर रहे होंगे प्रीवियस ईयर का, क्योंकि इसी टाइप का फिर से जो एग्जामिनेशन होगा उसमें पूछा जाएगा। और अगर आप कोई भी ब्रांच से है जैसे civil, electrical, mechanical, mining and automobile से, तो आपके लिए ये क्वेश्चंस बेनिफिशियल एंड इम्पोर्टेंट हो सकता है, क्योंकि इसी टाइप का syllabus general engineering में सबका है। और JSSC CGL और जनरल कंपटीशन का आप प्रिपरेशन कर रहे हैं, जेएसएससी के जितने भी एग्जामिनेशंस है, तो आपके लिए अलग से प्लेलिस्ट मैं प्रोवाइड कर दिया हूँ, उसमें जा कर के आसानी से देख सकते हैं, जो 40 क्वेश्चंस रहता है लास्ट में हर एक शिफ्ट में। तो उम्मीद है आपको अच्छा लग रहा होगा वीडियो लेक्चर, तो लाइक कर देना, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को शेयर कर देना।